Hello and welcome once again बच्चों। पिछली क्लास में हम लोगों ने 60 तक की प्रॉब्लम सिंप्लीफाई कर ली थी और आज हम बात करेंगे 61 से लेके 65 तक की प्रॉब्लम के लिए, जो कि पूरी तरह से बेस्ड है JEE advanced के लिए। तो I hope आप लोगों को ये सीरीज़ पसंद आ रही होगी और अगर ऐसा है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट के हम लोग स्टार्ट करते हैं आज की क्लास।
इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जेईई मैथमेटिक्स से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए।
ओके बच्चों, क्वेश्चन नंबर 61 देखिए क्या है। क्वेश्चन नंबर 61 कुछ इस तरह से है कि आपको गिवन है एफ ऑफ एक्स बराबर है, किसके बराबर है भाई, greatest integer of fraction part of x. Okay, साथ में है टेन इनवर्स और फिर यहाँ बहुत कुछ लिखा हुआ है, plus three minus x to the power one by seven. Okay, देखिए यहाँ पे मैंने ये सब क्यों नहीं लिखा है, क्योंकि उसकी रिक्वायरमेंट नहीं है। अगर आप गौर से देखो बच्चों, ये जो फ्रैक्शन पार्ट है इसकी वैल्यू जो है वो हमेशा जीरो से वन के बीच में होती है भाई, सही है। और जीरो से वन के बीच में अगर कोई वैल्यू है तो उसका ग्रेटेस्ट इंटीजर लेने पर रिजल्ट क्या आता है, जीरो। तो आप एक्स कुछ भी लो, this term will become zero, तो ये पक्का जीरो होगा। तो ये पूरी की पूरी टर्म जो है आपकी ये जीरो हो जाएगी और ये फंक्शन जो है आपका एफ एक्स वो हो गया three minus x to the power one by seven. यहाँ टेन इनवर्स में जो लिखा हुआ है देखो उसका डिनोमिनेटर जरूर देख लो, x square minus three x plus पाँच है। तो ये वैल्यू जो है क्या ये कभी जीरो होगी? अगर आप इसका डिस्क्रिमिनेंट चेक करें तो नेगेटिव है इस क्वाड्रेटिक का, तो ये कभी जीरो नहीं होगा, तो इसमें इन्फिनिटी बनने का संकट नहीं है। इसका डोमेन पूरा एक्स हो गया, पूरा आर हो गया रियल नंबर सिस्टम। ये मात्र छोटा सा एक फंक्शन हो गया। इस फंक्शन में एक और गौर करने वाली बात जो है वो ये है, अच्छा यहाँ देखिए, यहाँ गलती कर बैठे हम, यहाँ पे पावर सेवन है ना भाई, हाँ, या एक्स पावर सेवन है, इस तरह से। अगर आप इसका इन्वर्स फंक्शन निकालो, आपको इन्वर्स फंक्शन निकालना आता है, कैसे निकालते हैं देखो कि ये y बराबर एफ एक्स है, इन्वर्स निकालने के लिए एक्स वाई को आपस में बदल दो तो x बराबर हो गया three minus y power seven to the power one by seven. ये इन्वर्स फंक्शन निकालने की टेक्निक है। एफ एक्स का इन्वर्स फंक्शन निकालना क्या करो, एक्स वाई को आपस में बदल दो। अब इसको सॉल्व करके y को वैल्यू निकाल लो x की फॉर्म में। देखो क्या आएगा, ये पावर वन बाई सेवन इधर हटाओ, एक्स पावर सेवन बराबर three minus y power seven, तो यहाँ से भैया y का वैल्यू आया, देखो इसको उधर लाओ उसको उधर ले जाओ, three minus x power seven और उसकी पावर वन बाई सेवन। तो ये तो वापस से क्या आ गया, देखो एफ एक्स ही आ गया। तो ये जो फंक्शन है ये एक ऐसा फंक्शन है जिसमें एफ एक्स बराबर है एफ इनवर्स एक्स के, ठीक है बालकों। तो अब आपसे जो पूछा है उस पर आते हैं, देखो क्या पूछा है बच्चों आपसे, आपसे पूछा गया है कि f inverse fifty minus f of fifty plus f of f of hundred का वैल्यू बताओ क्या है। तो देखो ये दोनों तो आपस में ही कट गए क्योंकि ये और ये बराबर है। इस एफ को जो कि एफ एक्स बराबर एफ इनवर्स एक्स है, तो इसको ऐसे लिख दूं मैं f inverse of f x और बच्चों f inverse of f x जो है ना वो एक्स ही होता है, तो ये डेफिनेटली क्या हो गया 100। तो इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर क्या है 100। तो ये बहुत ऑब्जर्वेशन बेस्ड क्वेश्चन था और बहुत ही सिंपल था। देखिए चलिए नेक्स्ट प्रॉब्लम पे चलते हैं। नेक्स्ट प्रॉब्लम क्या है? ओके बच्चों, क्वेश्चन नंबर 62 कंटिन्यूटी डिफरेंशिएबिलिटी का क्वेश्चन है। आपको फंक्शन एक गिवन है कुछ इस तरह से, बॉक्स ऑफ टू एक्स का स्क्वायर यानी ग्रेटेस्ट इंटीजर है ये, माइनस फ्रैक्शन पार्ट है भैया टू एक्स का स्क्वायर का। एक्स का वैल्यू आपको लेना है ओपन इंटरवल माइनस टू से प्लस टू में, और ये बताना है कि number of point of discontinuity, कितनी जगह डिसकंटिन्यूअस होगा ये फंक्शन। आइए देखिए, पहले तो इसमें a square minus b square लगा के बच्चों इसको ऐसा लिख सकता हूँ क्या, box of two x minus fraction part of two x, correct, और box of two x plus fraction part of two x. समझ में आ रही है बात? यहाँ पे आगे बढ़ जाओ, देखो भाई ये मिलके क्या बन जाएगा टू एक्स, जानते हो ये तो, करेक्ट। अब इसी चीज़ को मैं यहाँ यूज़ कर लूँ, फ्रैक्शन पार्ट एक्स को मैं ऐसे लिख दूँ कि box of fraction part x क्या होता है, एक्स माइनस बॉक्स एक्स, तो वो अगर यहाँ लगा दे तो ये बन जाएगा two time box of two x minus two x. सही है। क्या यूज किया मैंने इस कॉन्सेप्ट को कि फ्रैक्शन पार्ट टी बराबर होता है टी माइनस बॉक्स टी, तो ये कॉन्सेप्ट लगा दिया। इसको अंदर गुणा कर लो, देखो ऐसे बन गया four time box of two x into x minus four x square. देखो ये फंक्शन तो निश्चित रूप से कंटिन्यूअस है, तो सबको डिपेंड करता है इधर। अब इधर आ जाओ, देखो ये क्या है, ये डिसकंटिन्यूअस होगा कई जगह है ना, और ये कंटिन्यूअस होगा सब जगह, राइट। ये कहाँ कहाँ पे डिसकंटिन्यूअस होगा, जब जब टू एक्स इंटीजर बनेगा, ठीक है भाई। अब जैसे टू एक्स का वैल्यू वन हुआ है ना, तो टू एक्स का वैल्यू वन मतलब एक्स का वैल्यू हाफ, तो हाफ पे ये डिसकंटिन्यूअस है, ये कंटिन्यूअस है। एक कंटिन्यूअस और डिसकंटिन्यूअस का प्रोडक्ट क्या होता है, इसको सुनना ध्यान से मेरे स्टेटमेंट को। एक फंक्शन है एफ एक्स, एक फंक्शन है जी एक्स, ठीक है। ये तो है भैया डिसकंटिन्यूअस और ये है कंटिन्यूअस, ठीक है। दोनों की ही वैल्यू कैसी है भाई, फाइनाइट वैल्यू फंक्शन है, दोनों ही फाइनाइट वैल्यूज देते हैं, ये भी याद रखना, ठीक है। इनफाइनाइट नहीं है किसी भी पॉइंट पे वैल्यू। तो डिसकंटिन्यूअस कंटिन्यूअस का प्रोडक्ट क्या होगा, जिस पॉइंट पे ये डिसकंटिन्यूअस हो रहा है उस पॉइंट पे अगर ये फंक्शन जीरो है और ये डिसकंटिन्यूअस है तो रिजल्ट आएगा कंटिन्यूअस। ये डिसकंटिन्यूअस है और इसकी वैल्यू जीरो नहीं है, ये नॉन जीरो है, तो फिर रिजल्ट आता है discontinuous. Okay, so remember this, और इस पर सोच के देखना कैसे हुआ ये। तो वापस आ जाओ यहाँ पे, तो देखो x का वैल्यू माइनस दो से दो है ना, तो टू एक्स का वैल्यू हो गया माइनस चार से प्लस चार। अब माइनस चार से प्लस चार में इंटीजर कौन कौन से आएंगे, माइनस तीन, माइनस दो, माइनस एक, जीरो, एक, दो और तीन, टोटल सात इंटीजर है। लेकिन ये जीरो जो है ना भैया, ये जीरो ऐसा है कि जीरो पे ये डिसकंटिन्यूअस है, लेकिन ये तो जीरो हो जाएगा ना जीरो पर, देखो ऐसे समझो, तुरंत समझो, जीरो पे इसका एल एच एल निकालोगे, इसका एल एच एल आएगा माइनस वन, इसका आर एच एल आएगा जीरो, तो इसलिए डिसकंटिन्यूटी आ गई। लेकिन ये तो दोनों सूरत में जीरो है, तो माइनस वन गुणा जीरो के भी जीरो हो जाएगा और जीरो गुणा जीरो के भी जीरो हो जाएगा, यानी कि ये जीरो होगा तो ये L H L R H L दोनों को सेम बना देगा जीरो, तो इस वजह से कंटिन्यूटी आ जाएगी इस पॉइंट पे। तो ये बाकी तीन और तीन, ये छह पॉइंट ऐसे जहां ये डिसकंटिन्यूस रह जाएगा, तो आपका आंसर होता है सिक्स। समझ गए क्यों? चलिए जी नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है। हाँ तो जो क्वेश्चन नंबर है सिक्सटी थ्री, इसमें दी हुई है आपको देखो एक functional equation f of x y plus f of x sorry equal to y equal to f of x plus f of y plus x y minus x minus y, और ये सब ट्रू है for all x y greater than zero के लिए। इसके अलावा तुम्हें दिया हुआ है एफ डैश वन का वैल्यू चार है, एफ डैश वन का वैल्यू फोर है, तो बताओ f x equal to zero के रूट कौन से इंटरवल में नहीं आएंगे। तो ये सब तो बात की बात है, पहले एफ एक्स निकालना पड़ेगा। तो आओ देखो कैसे करें। अब यहाँ देखो ऑब्जर्वेशन से है ना, सोचो देखो अगर मैं इसमें y की जगह बच्चों अगर मैं इसमें y की जगह डाल दूँ जीरो तो क्या होगा, ये f of zero f of zero cut जाएगा, ठीक है, ये और ये वाई भी जीरो हो जाएंगे, एफ एक्स बराबर एक्स आ जाएगा, लेकिन गलत हो जाएगा सवाल, क्योंकि सवाल में दिया y को जीरो नहीं लेना है, y जीरो से बड़ा लेना है। तो यहाँ पर अपनी जो ऑब्जर्वेशन वाली ट्रिक है वो काम कर नहीं रही है। तो अब मैं आता हूँ स्टैंडर्ड मेथड पे, जो 99% ऐसे सवालों में लग जाता है, और वो क्या है, यूज पार्शियल डिफरेंशिएशन। क्या करो, पार्शियली डिफरेंशिएट करो इसको, पार्शियल डिफरेंशिएशन करो with respect to y, y के रिस्पेक्ट में। देखो ये मेथड गिन के तीन स्टेप में पूरा होता है। पहला स्टेप ये है, तो क्या बनेगा इसका differentiation, f of x y का डिफरेंशिएशन हो गया एफ डैश एक्स वाई, और एक्स वाई का करेंगे तो एक्स तो कांस्टेंट है और वाई का वन हो जाएगा, बराबर एफ एक्स ये कांस्टेंट है zero, f dash y plus x into y का हो गया वन, माइनस एक्स का जीरो हो गया, माइनस वाई का वन हो गया। अब आप तो पहला स्टेप ये होता है। दूसरा स्टेप क्या है, अब इसमें पुट कर दो y equal to zero, right, zero तो पुट नहीं कर सकते, y इक्वल टू वन डालते हैं जिससे कि हम इस डेटा को भी यूज कर सकें। तो ये क्या बनेगा देखो, f dash x into x बराबर ये कितना हो गया वन प्लस एक्स, और भाई ये वन थोड़ी ना भाई, ये फोर है, four plus x minus one. तो कुल मिला के बच्चों एफ डैश एक्स आ गया अपने पास three by x plus one, correct. ये अगर एफ डैश एक्स है तो इसका इंटीग्रेशन करके एफ एक्स निकाल लो, कितना आएगा, थ्री बाई एक्स का इंटीग्रेशन हो गया three log x plus x plus constant c. Constant c की वैल्यू कैसे निकालें, अब ये तीसरा और आखिरी स्टेप होता है, है ना। तो कांस्टेंट सी की वैल्यू निकालने के लिए जो ओरिजिनल इक्वेशन है यहाँ आइए और यहाँ से किसी एक पर्टिकुलर एक्स की वैल्यू पे एफ एक्स पता करने की कोशिश कीजिए। और वो कैसे करते हैं हम, कुछ ना कुछ सब्सिट्यूट करके। तो देखो मैं यहाँ सब्सिट्यूट कर रहा हूँ एक्स बराबर वाई बराबर वन, तो इधर बन गया बच्चों एफ वन, सामने भी हो गया f one plus f one plus one plus plus one minus one minus one, सही है।
तो ये वन वन कट गए, एफ वन एफ वन कट गया, आपको मिला एफ वन का वैल्यू वन। इस वैल्यू को यहाँ यूज कर लो, तो एफ वन तो वन आना चाहिए, इधर से वो आ रहा है थ्री लॉग वन यानी zero plus one plus c, तो कुल मिला के सी का वैल्यू हो गया जीरो। तो इस तरह से बच्चों तुम्हें एफ एक्स क्या मिला, three log x plus x, अब बराबर जीरो कर दो। इस इक्वेशन के रूट ढूंढने की कोशिश करते हैं। तो इस इक्वेशन को आप ऐसे लिख लो ना, थ्री लॉग एक्स बराबर माइनस एक्स या लॉग एक्स बराबर माइनस एक्स बाई थ्री। अब देखो ग्राफ से देख लेते हैं, y बराबर लॉग एक्स का ग्राफ आप जानते हो ऐसा आता है, ये पॉइंट क्या है भाई, वन कॉमा जीरो, ठीक है भाई। Y बराबर माइनस एक्स बाई थ्री का ग्राफ कैसा होगा, ओरिजिन से पास होगा, नेगेटिव स्लोप की लाइन ऐसे, तो ये यहाँ काट रहे हैं दोनों, तो ये रूट है, तो ये जो रूट आएगा इसका, ये रूट कहाँ आएगा, जीरो से वन के बीच में आएगा, ठीक है। यहाँ पे एक्स जीरो है, यहाँ पे वन है। अब आप ऑप्शन देखो, आपको ये बताना कहाँ पर रूट नहीं आएगा, तो आपका जो पहला ऑप्शन है वो जीरो से वन है, तो उसमें तो आएगा, तो वो गलत हो गया। आगे जो तीनों इंटरवल है वो देखो सब वन के आगे हैं, ई से ई स्क्वायर, वन से ई, ये सब वन के आगे हैं, तो उनके बीच में ये रूट नहीं आएगा। तो आपका आंसर है सेकंड, थर्ड और फोर्थ। चलिए आई होप समझ में आ गया होगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर पे। हाँ बच्चों, क्वेश्चन नंबर सिक्सटी फोर कुछ इस तरह से आपको कैलकुलेट करना, limit x tends to zero plus x to the power x to the power x minus x to the power x. ये बड़ा आसान सा सवाल है। देखिए हम शुरू करेंगे यहाँ से, इस लिमिट पे बात करते हैं। तो एक बार इसको छोड़ता हूँ मैं, इधर आता हूँ। देखो मुझे x to the power x का पता करना, limit x tends to zero plus पर ये क्या होता है, ठीक है। तो इस लिमिट को भाई हम ऐसे लिख सकते हैं क्या, देखो limit x to the power zero और e to the power log of x to the power x लिख सकते हैं ना ऐसे। वेरिएबल पावर वेरिएबल है ना, तो उसको सॉल्व करने के लिए लॉग लेना ही पड़ेगा। तो लॉग लिया, तो लॉग लेके उसको हटा भी दिया साथ साथ ई पावर लेके। अब देखो ये ऐसे बन गया, limit x tends to zero plus e to the power x into log x. इस ई को तो रहने दो। यहाँ देखो आप, अगर आप जीरो पुट करते हैं, जीरो की तरफ जाते हैं, अप्रोच करते हैं, तो ये जीरो बनेगा और लॉग जीरो इन्फिनिटी, तो ये जीरो इंटू इन्फिनिटी फॉर्म है बच्चों। तो इसको आपको क्या करना चाहिए, इसको लिख लेना चाहिए ऐसे log x upon one by x. Now this is infinity by infinity form, so you can use L hospital rule here, और ये बन जाएगा limit x tends to zero plus पे एल एच रूल लगा दिया हूँ भाई, e to the power log x का डिफरेंशिएशन वन बाई एक्स, नीचे minus one by x square, ठीक है। यहाँ पर लगेगा एल हॉस्पिटल रूल, ऊपर का डिफरेंशिएशन ऊपर, नीचे का नीचे। सिंप्लीफाई करोगे क्या बनेगा देखो, limit x tends to zero plus e to the power minus x, तो लिमिट लगाओगे e to the power zero यानी कि वन।
तो x to the power x ये लिमिट वन को अप्रोच करती है। तो अब यहाँ आ जाइए, देखिए क्या होगा भाई, ये लिमिट देखो ये वन को अप्रोच कर रही है और ये जीरो को अप्रोच कर रहा है, यानी ये जीरो टू द पावर वन को अप्रोच कर रहा है, माइनस वन, तो finally you got minus one. तो आंसर जो है इसका वो देखो क्या होगा, is equal to minus one. Third option जो है आपका वो करेक्ट है। और अब मैं आता हूं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ओके बच्चों, क्वेश्चन नंबर 65 जो देखो ये बहुत ही थ्योरेटिकल अप्रोच वाला क्वेश्चन है और इसको अगर मैं सब्जेक्टिव मेथड से डील करूँ तो उसमें मेरे को बहुत टाइम लगेगा, समझाना भी थोड़ा लेंदी हो जाएगा मेरे लिए। तो अब यहाँ देखो हम ग्राफ की हेल्प से तुरंत कैसे पता लगाते हैं। तो आपको क्या क्या गिवन है देखो, पहली बात एफ जो है वो आर से आर में है, ठीक है, डिफरेंशिएबल है भाई, डिफरेंशिएबल है तो कंटिन्यूअस तो हो ही गया, राइट। बाइजेक्टिव है, बाइजेक्टिव मतलब वन वन है और ऑन टू है। ऑन टू का मतलब ये हो गया है कि इसकी जो रेंज है वो माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी है, डोमेन भी इसका माइनस इन्फाइनाइट से प्लस इन्फाइनाइट है, यानी ग्राफ जो है वो एंटायर एक्स एक्सिस को और एंटायर वाई एक्सिस को कवर करते हुए होगा। ओके, वन वन होगा, कोई भी हॉरिजॉन्टल लाइन उसको एक से ज़्यादा बार नहीं काटेगी, डिफरेंशिएबल है, कंटिन्यूअस है। तो बताओ कि कौन कौन सी बातें सही हो सकती है, है ना, ये है which of the following may be true, right. अब पहले दो ऑप्शन जो है ना देखो वो ऐसे हैं कि f x minus x into f double dash x, ये प्रोडक्ट जो है ये हमेशा पॉजिटिव हो सकता है क्या और हमेशा नेगेटिव हो सकता है कि ये बातें मुझे देखनी है। आ जाओ देखो एफ एक्स माइनस एक्स, देखो दो टर्म का प्रोडक्ट पॉजिटिव या नेगेटिव कब होता है, जब दोनों टर्म सेम साइन की हो। तो मुझे देखना है ये टर्म पॉजिटिव है तो ये टर्म पॉजिटिव हो सकती है क्या। अब ये पॉजिटिव कब होगी, जब एफ एक्स एक्स से बड़ा होगा। तो उसको ग्राफ से समझना बच्चों, देखो जैसे ये ग्राफ है, ये तो है y बराबर x का ग्राफ, ठीक है। अब फॉर ऑलवेज x बात कर रहे हैं, for all x belongs to R बात हो रही है। हमें एफ एक्स का ग्राफ बनाना है। कैसा ग्राफ है, बिना टूटे लगातार ग्राफ होना चाहिए, वन वन होना चाहिए और माइनस अनंत यानी इधर माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी तक जाना चाहिए उसका ग्राफ, ठीक है। और अब मैं मान लेता हूँ जैसे ये पॉजिटिव है तो मैं मान लेता हूँ कि एफ एक्स जो है वो बड़ा है एक्स से। इसका मतलब क्या हो गया, y बराबर एफ एक्स का ग्राफ इस लाइन के ऊपर बनना चाहिए हमेशा, ठीक है। अब देखो एफ डबल डैश किस चीज को डिसाइड करता है, कॉन्केविटी को, कि ग्राफ कॉन्केव अपवर्ड है या कॉन्केव डाउनवर्ड। आप कॉन्केव अपवर्ड समझते हो जिनको ऊपर से देखने पर कॉन्केव दिखाई देते हैं, कॉन्केव डाउनवर्ड वो कर्व जो नीचे से देखने पर कॉन्केव दिखाई देते हैं। तो देखो एक एक करके बात करते हैं, क्या एफ डबल डैश को हमेशा नेगेटिव लिया जा सकता है, मतलब क्या मैं इस लाइन के ऊपर ऐसा ग्राफ बना सकता हूं जो ऑलवेज कॉन्केव डाउनवर्ड हो, यानी उसके किसी भी पोर्शन को हम उठाएं तो वो नीचे से हमेशा कॉन्केव दिखे, इज इट पॉसिबल?
ट्राई करके देखिए, एक ऐसा ग्राफ जो माइनस इन्फिनिटी से प्लस इन्फिनिटी तक जाता हो, इसके ऊपर हो हमेशा और कॉन्केव डाउनवर्ड हो, मतलब इस टाइप से हो जी, राइट, कॉन्केव डाउनवर्ड है ये। लेकिन मैं इसको अगर इनफाइनाइट तक ले जाऊंगा, सोचो अगर मैं इसको ऐसे लेके जाऊंगा तो ये तो इसको काट जाएगा लाइन को, फिर ये हमेशा लाइन के ऊपर नहीं रहेगा। हाँ, एक तरीका आप इसको ले चल के यूं कर सकते हो लाइन के पैरेलल, लेकिन जैसे आप इसको लाइन के पैरेलल करोगे इसकी कॉन्केविटी बदल गई। देखो अब ये इधर से कॉन्केव हो गया, पहले इधर से कॉन्केव था, अब ये कॉन्केव डाउनवर्ड में बदल गया। यानी ये हमेशा एफ डबल डैश नेगेटिव हो यहाँ पे, ये जरूरी नहीं है। यानी अगर ये टर्म मैं पॉजिटिव लेता हूँ तो एफ डबल डैश नेगेटिव होना नेसेसरी नहीं है, ये नहीं हो पाएगा, हमेशा नेगेटिव नहीं हो पाएगा। क्या हमेशा पॉजिटिव हो सकता है? तो बिल्कुल सोच के देखो। फिर से ये y बराबर x है और ये ग्राफ ऐसे बना दिया मैंने, यूं आ रहा है, यूं आके ऐसे जा रहा है, लो कॉन्केव अपवर्ड भी है, ठीक है। एफ डबल डैश कैसा है इसका, हमेशा पॉजिटिव है, एफ एक्स जो है वो एक्स से बड़ा भी है, तो इसका मतलब ये जो प्रोडक्ट है ये पॉजिटिव हो सकता है हमेशा, हमेशा नेगेटिव नहीं होगा। ठीक ऐसे आप इसको नेगेटिव लेके देखोगे तो इसके नीचे ग्राफ बनाओगे तो वो ग्राफ हमेशा कॉन्केव अपवर्ड नहीं बन सकता, ऊपर ग्राफ बनाओगे तो कॉन्केव डाउनवर्ड नहीं बन सकता। यानी अगर इसको ऑलवेज पॉजिटिव रखूंगा तो ये ऑलवेज नेगेटिव नहीं होगा, इसको ऑलवेज नेगेटिव रखूंगा तो ये ऑलवेज पॉजिटिव नहीं होगा। यानी इनके अपोजिट साइन नहीं होंगे हमेशा, हमेशा सेम साइन बनाए जा सकते हैं। इसका क्या मतलब है कि ये टर्म पॉजिटिव आ सकती है। यानी कौन सा ऑप्शन सही है भाई, पहले और दूसरे में से, तो आंसर सही है सेकंड। अब थर्ड और फोर्थ की बात करते हैं। थर्ड और फोर्थ में कह रहा है कि चलो ये पॉजिटिव आ गई तो एफ एक्स बराबर एफ इनवर्स एक्स के कितने सॉल्यूशन होंगे। तो फिर से यहाँ देखो, ये y बराबर x वाली लाइन है। अब मैं कह रहा हूँ कि f x minus x into f double dash x, मान लो ये पॉजिटिव है, तो इसके पॉजिटिव होने का मतलब दोनों के साइन या तो पॉजिटिव है या दोनों के साइन नेगेटिव है। कोई भी एक केस लेके आप सोच लो, जैसे दोनों के साइन मान लो पॉजिटिव है, इसका मतलब ये इससे बड़ा है और ये जीरो से बड़ा है, तो ग्राफ है ना एफ एक्स का वो हमेशा एक्स से ऊपर हुआ, राइट। तो अगर मैं इसके ऊपर ग्राफ बनाता हूँ हमेशा ऐसे, तो ये ग्राफ कभी भी इसको काटेगा क्या? नहीं काटेगा ना। ये y बराबर एफ एक्स है। अब y बराबर एफ इनवर्स एक्स कहाँ आएगा? इसी लाइन में इस ग्राफ की इमेज होगी, वो यूं आएगा। तो भाई एक दूसरे को कभी भी नहीं काट पाएंगे, क्योंकि अगर एफ एक्स वाई बराबर एक्स के ऊपर है हमेशा तो एफ इनवर्स एक्स वाई बराबर एक्स के नीचे होगा, तो कभी भी नहीं काटेंगे। यानी ऐसा कोई पॉइंट नहीं होगा जहां पे एफ एक्स बराबर एफ इनवर्स एक्स हो जाए, ये कभी बराबर नहीं होंगे। तो इस इक्वेशन का कोई सॉल्यूशन नहीं होगा, यानी कि आपका सही आंसर है बच्चों this equation has no solution. Third answer इसका करेक्ट है। तो ये था 61 से लेके 65 तक का सॉल्यूशन। और आई होप लास्ट क्वेश्चन जो है देखो बहुत लॉजिकल है और आई होप आपको समझ में भी आया होगा, राइट। तो इस तरह से अगर आप अटेम्प्ट करें तो कई बार बहुत टाइम बचा सकते हैं आप JEE advanced में भी, जिसको किसी और लेंदी क्वेश्चन में हम लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे और नए कॉन्सेप्ट के साथ। Till then good bye.